Hello students, how are you. इससे प्रीवियस लेक्चर में हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, आज उसके आगे देखेंगे। ये क्वेश्चन नंबर 38 से topic coordinate geometry R.S Aggarwal exercise 6B। देखिए क्या दिया हुआ है, if two adjacent vertices of a parallelogram are 3 2 1 0 and the diagonal intersect at two comma minus five, then find the coordinates of the other two vertices. पहले तो एक पैरेललोग्राम बना लें, ये हमने बना लिया, ठीक है ना। <coughs> नेमिंग कर दें P Q R S. Adjacent vertices क्या दिए हैं, सपोज कर लें इसी के दिए हैं थ्री कॉमा टू और वन कॉमा ज़ीरो, ठीक है। और उसके डायगोनल इंटरसेक्ट करते हैं टू कॉमा माइनस फाइव पे, इसके डायगोनल्स बना लें पहले, ठीक है ना। तो ये जो मेरा पॉइंट है, सपोज कर लें ये ओ पॉइंट है, ये पॉइंट है टू कॉमा माइनस फाइव। पैरेललोग्राम में स्टूडेंट्स हमने आपको बताया था जो पैरेललोग्राम के डायगोनल्स होते हैं दोनों ही डायगोनल्स का मिड पॉइंट सेम होता है, दोनों ही डायगोनल्स जहाँ पे कट करते हैं वो पॉइंट सेम होता है, इसका मतलब वो डायगोनल्स बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। तो हमें निकालना है अदर टू वर्टिसेस, अदर जो टू वर्टेक्स हैं उसके कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। देखिए निकाल, सपोज कर लीजिए एक्स वन है और वाई वन है, और ये एक्स टू है, ये वाई टू है, ये हमने इसको सपोज कर लिया है, <coughs> ठीक है स्टूडेंट्स। अब पी आर का देखते हैं। देखिए mid point of P R, mid point of P R, P R का जो मिड पॉइंट हमारा हो जाएगा, देखिए क्या आ जाएगा, मे, मेरा हो जाएगा two is equal to three plus x two upon two, तो टू इंटू टू करेंगे फोर हो जाएगा, थ्री प्लस एक्स टू, तो फोर माइनस थ्री, तो ये मेरा आ गया ये वन। तो मेरा एक जो कोऑर्डिनेट्स था उसकी वैल्यू आ गई वन। अब मैं वाई टू निकाल लेता हूँ। देखिए मुझे वाई टू निकालने के लिए इसको यूज़ करना पड़ेगा। देखिए Y two plus Y two plus two, y two plus two upon two is equal to minus five, two into minus five is minus ten, y two plus two is minus ten, तो y two is equal to minus ten, ये इधर गया minus two, y two is equal to minus twelve, y two की वैल्यू मेरी माइनस ट्वेल्व आ गई, ठीक है ना, ये मुझे पता चल गया। अब देखिए ये कोऑर्डिनेट्स मुझे निकालने हैं एस के, देखिए क्या क्या हो जाएगा इसमें भी, क्योंकि दोनों का मिड पॉइंट सेम होता है। देखिए two is equal to x one plus one upon two, two into two four, four is equal to x one plus one, इसको इधर लेके आइए, four minus one is x one, three, तो एक्स वन की वैल्यू आ गई थ्री आ गई। अब वाई वन निकाल लेते हैं, देखिए कैसे, तो ये हो जाएगा minus five is equal to y one plus zero upon two, two into minus five is minus ten is equal to y one. ये वैल्यू मेरी आ गई टेन। तो मेरा कोऑर्डिनेट जो था एक्स वन वाई वन था और एक्स टू और क्या था, एक्स टू और वाई टू था। चलिए लिख, लिख लेते हैं। एक्स वन की वैल्यू देखें आप, एक्स वन की वैल्यू थ्री है, वाई वन की वैल्यू है मेरा माइनस टेन। तो एक तो मुझे मिल गया थ्री कॉमा माइनस टेन और दूसरा मुझे मिल गया है एक्स टू, एक्स टू की वैल्यू मुझे मिली one, one comma minus twelve. तो ये मुझे उसके जो है अदर टू वर्टिक्स के कोऑर्डिनेट्स मुझे मिल गए हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए points A three comma one, B five comma one, C A comma B and D, ये पैरेललोग्राम के वर्टेक्स हैं। हमें ए बी की वैल्यू निकालनी है। छोटा सा फिगर बना लें, ठीक है, ए बी सी और डी, ये है थ्री कॉमा वन, ये मेरा है फाइव कॉमा वन, ये है ए कॉमा बी और ये है फोर कॉमा थ्री। ठीक स्टूडेंट्स, ये हमने निकाली है। हमें ए और बी की वैल्यूज़ निकालनी है। देखिए बहुत आसान है स्टूडेंट्स, कुछ नहीं करना है। हम चुपचाप बी डी का मिड पॉइंट निकाल लेंगे।
Mid point of both the diagonals of a parallelogram are same, दोनों का ही मिड पॉइंट सेम हो जाएगा, ठीक है ना। तो हम यहाँ से निकाल लेते हैं mid point of B D, mid point of B D देखिए क्या हो जाएगा, five plus four upon two comma three plus one, ये मेरा हो जाएगा nine by two comma four by two, two आ गया, nine by two comma two, nine by two comma two ये मुझे मिल गया, ठीक है ना। ये जो कोऑर्डिनेट्स मुझे मिल गए ये मिल गए nine by two comma two, O suppose कर लेते हैं, ठीक है ना। अब देखिए <coughs> तो मिड पॉइंट्स मिल गया, तो अब सी के कोऑर्डिनेट्स बहुत आसानी से निकाल सकते हैं मिड पॉइंट फॉर्मूले से। देखिए कैसे, nine upon two is equal to three plus C by two, three plus C by two, देखिए टू से टू कैंसिल हो जाएगा, nine plus three is equal to C, sorry nine, nine, ये लाइन थोड़ा कट कर दें, nine is equal to three plus C, इसको इधर लेके आए, nine minus three is equal to C, ये हो जाएगा six is equal to C, यानी जो सी की वैल्यू थी वो मुझे मिल गई, अ, ठीक है। अ, सी क्या, ए, यहाँ पे जो हमने लिखा था ये मेरा लिखा हुआ है ए, ठीक है ना, A nine by two is equal to three plus A, यहाँ पे ए कर दें स्टूडेंट्स, गलती से सी हो गया है ए, तो मेरी ए की वैल्यू आ गई सिक्स, ए की वैल्यू मेरी आ गई सिक्स। अब मुझे बी की वैल्यू निकालनी है, देखिए बहुत आसान है, कैसे कैलकुलेट करेंगे इसको देखिए, ये बी का, बी का वैल्यू मतलब वाई का वैल्यू, और ये मिड पॉइंट पे क्या दिया हुआ है टू, तो टू इज इक्वल टू, देखिए टू इज इक्वल टू ये वाई का वैल्यू इधर ये है और इधर बी है, तो one plus B divided by two, two into two cross multiply four हो जाएगा, is equal to one plus B, one को इधर लेके आएंगे, four minus one is equal to B, four minus one is three, B की वैल्यू स्टूडेंट्स कितनी आ गई थ्री। तो देखिए बहुत आसान, आसानी से हमने ए की वैल्यू और बी की वैल्यू कैलकुलेट कर लिया। ए की वैल्यू मेरी आ गई सिक्स और बी की वैल्यू मेरी आ गई थ्री। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is question number forty.
देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी मेरा क्या कहता है, line segment joining the points A two comma one, B five comma minus eight is trisected at the points P and Q such that P is nearer to A. If P also lies on the line given by 2x minus y plus k is equal to 0, find the value of k. ठीक है, पहले फिगर बना लें। ये मेरा A है, ये मेरा B है। B की वैल्यू है फाइव कॉमा माइनस एट, A की वैल्यू है टू कॉमा वन। ठीक, ये ट्राइसेक्ट हो रहा है at the points P and Q। और एक चीज़ और कहा है कि P A के पास में है, यानी P is nearer to A। ठीक है ना, ठीक है, तो ट्राइसेक्टेड हो रहा है यानी वन, वन और वन के रेशियो में ये होगा। ठीक है, लेकिन अभी हमें ओवरऑल रेशियो नहीं पता है। देखिए देखिए, और, अ, P इस लाइन पे भी लाई करता है। सपोज कर लीजिए ये कोई लाइन है, ठीक है ना, तो ये जो लाइन है ये है two x minus y plus k is equal to zero. तो ये मेरा एम वन हो जाएगा यहाँ पे, जो कि, अ, और इधर एम टू रेशियो, यानी ये all over one is to two का रेशियो हो जाएगा ये, यानी मेरा एम वन जो हो जाएगा वो वन और एम टू जो हो जाएगा टू। ठीक है, क्योंकि ट्राइसेक्टेड है मीन्स वन, वन और वन, थ्री इक्वल पार्ट्स है, ट्राइसेक्टेड है, तो ये मेरा वन वन टू थ्री हो गया, यानी ये वन और ये मेरा एम टू टू हो गया। अब मुझे इस पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स पहले निकाल लेने हैं। देखिए कैसे निकालेंगे, एक्स वाई सपोज कर लेते हैं कि इस पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स मेरे एक्स कॉमा वाई हैं और उसी की वैल्यू निकालने पहले। देखिए तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, M one x two plus M two x one upon M one plus M two, यानी one plus two, five one ज़ा five, two into two is four, two plus one is three, nine upon three. X की वैल्यू यहाँ पर आ गई थ्री। स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने देखा कि एक्स की जो वैल्यू है वो थ्री हमें मिल गई है। अब सिमिलरली हम y की वैल्यू निकाल लेंगे। देखिए y की वैल्यू कैसे निकालेंगे, y is equal to M one Y two, M one Y two plus M two two है, Y one upon one plus two, one into minus eight is minus eight plus two upon two plus one is three, minus six upon three, ये मेरा आ जाएगा माइनस टू, ये मेरा आ जाएगा माइनस टू। तो जो मेरे पी के कोऑर्डिनेट्स थे, जो जिसे हमने एक्स वाई सपोज कर लिया किया था, वो आया थ्री कॉमा माइनस टू। ये मेरा थ्री कॉमा माइनस टू आ गया है। अच्छा, आप क्या कह रहा है, ये जो मेरे पॉइंट्स हैं पी के पॉइंट्स, ये इस लाइन से पास हो रहे हैं, इसका मतलब ये पॉइंट्स इस गिवन लाइन को सेटिस्फाई करेगा। तो चलिए सेटिस्फाई करा देते हैं। Two x minus y plus k is equal to zero, satisfy कराइए। एक्स के प्लेस पे थ्री रखिए, two into three minus y के प्लेस पे माइनस टू है, माइनस टू कर दीजिए, plus k is equal to zero, two into three six, minus minus plus two plus k is equal to zero, six plus two is eight, eight plus k is equal to zero. इसको इधर लेके जाएंगे, के की वैल्यू कितनी आ गई स्टूडेंट्स, माइनस एट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, जिसमें हमने के की वैल्यू निकाली जो कि एट आई है। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is question number forty one. देखिए इसमें क्या बोल रहा है, find the ratio in which y axis divides the line segment joining points A and B, also find the coordinates of the points of division. ठीक है ना, वाई एक्सेस से डिवाइड हो रहा है। देखिए A point B point minus one comma four five comma minus six, Y axis से डिवाइड हो रहा है तो <coughs> वाई एक्सेस से डिवाइड हो रहा है तो क्या हो जाएगा, वाई एक्सेस से अगर डिवाइड करेंगे तो वहाँ पे एक्स की वैल्यू तो मिलनी है नहीं, यानी ज़ीरो कॉमा वाई। ठीक, ज़ीरो कॉमा वाई। रेशियो पता करना है, सपोज कर लीजिए एम वन और एम टू है, फॉर्मूला लगा दीजिए, एक्स का यूज़ कर लें क्योंकि ये ज़ीरो है, यहाँ से वैल्यू निकालना ईजी हो जाएगा। देखिए section formula internal division x is equal to M one x two plus M two x one upon M one plus M two. X की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है, ज़ीरो पुट कर दीजिए। M one x two minus one है, M two x one five है, upon M one plus M two, M one plus M two. ये क्रॉस मल्टीप्लाई होकर ज़ीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा minus M one plus five M two. ठीक है, अब एम वन को इधर लेके आए, M one is equal to five M two, तो देखिए क्या हो जाएगा, M one upon M two ये मेरा हो जाएगा फाइव इस टू वन और M one is to M two five is to one का रेशियो आ गया। अब मुझे y की भी वैल्यू पता लगानी, देखिए y की वैल्यू कैसे निकालेंगे, रेशियो तो पता ही चल गया। देखिए y is equal to M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two, यानी five plus one, five into four twenty, one into minus six is six, five plus one is six. ठीक, <coughs> देखिए twenty minus six is fourteen upon six, lowest term में रिड्यूस कर देंगे, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू थ्री ज़ा सिक्स, कितना आ गया स्टूडेंट्स, सेवन अपॉन थ्री। यहाँ के पॉइंट से सपोज कर लें के, के हो, होगा मे बी, तो जो के के कोऑर्डिनेट्स ज़ीरो कॉमा वाई, तो वो अब हमको जाके मिल गया है zero comma seven upon three. तो ये स्टूडेंट्स टिल क्वेश्चन नंबर फोर हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इससे आगे के क्वेश्चन हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Till then all the students, thank you and have a nice time.